आप सभी का मेरे वीडियो में स्वागत है और आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर आपने नहीं देखा तो आपको बहुत पछतावा होगा, तो वीडियो को एंड तक अच्छे से ज़रूर देखिएगा ताकि आपको बिल्कुल सही जानकारी यहाँ पे प्राप्त होने वाली है। और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि जो सामुदायिक शौचालय का समूह के खाते में सत्ताईस हज़ार रुपये आया हुआ है, वो तीन महीने का पैसा है, वो कब से कब तक का है और उसमें से कितना केयर टेकर को देना है, कितना समूह के खाते पर रहेगा, फिर उसका क्या करेंगे, और ये सारी बातें मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको समूह के खाते से शौचालय का पैसा कैसे निकालना है। जो आप कार्रवाई पुस्तिका में, कार्रवाई रजिस्टर में जो आप बैठक हर सप्ताह में लिखती हैं, उसमें मुख्य चर्चा लिखती हैं, उसी में आपको समूह के खाते से पैसा निकालने का प्रस्ताव लिखना होगा और वहाँ पे आपको मुख्य चर्चा में लिखना होगा, कैसे लिखना होगा, क्या लिखना होगा, मेरी इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। और उसके अलावा भी मैं सामुदायिक शौचालय के किस्तों के बारे में बात करूंगी, कितना रुपया इसमें आ रहा है और कितना कितना कब कब आएगा, कितना आपको निकालना है, कितना खाते पे छोड़ना है। तो ये सारी चर्चा मैं अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए और ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहले से पहले पहुंचेगी और आप अच्छे से अच्छी जानकारी की वीडियो मेरे चैनल के माध्यम से देख पाएंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं अपने इस सामुदायिक शौचालय जो आप सभी के हैं, उसमें जो भी केयर टेकर नियुक्त है उसको छः हज़ार मानदेय निर्धारित है, कैसे मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखिए जो आपका कार्रवाई रजिस्टर होता है उसमें ये जो पेज होता है ये मुख्य चर्चा का होता है। आप सब कुछ यहाँ पे भर देते हैं, उपस्थिति है और पिछली बैठक का जो भी निर्णय है, सब जो भी जैसे रोज़ भरते हैं आपको पता ही है, आप हर बार बैठक लिखती हैं। जो ये मुख्य चर्चा का यहाँ पे ये कॉलम होता है, इसमें आप यहाँ पे क्या लिखेंगी ये आपको मैं बताऊंगी। चूँकि चूँकि ये रजिस्टर मेरा नहीं है तो मैं इस पर लिख कर नहीं बता रही हूँ, मैं एक अलग रजिस्टर पे आपको लिख कर बता दूँगी। जो लिख के बताऊँगी वही आपको यहाँ मुख्य चर्चा में लिखना है। तो चलिए देखते हैं क्या लिखना है। अब यहाँ पे आप देख लीजिए, मुख्य चर्चा में आपको लिखना है, आज हमारे समूह में लक्ष्मी स्वयं सहायता समूह, आपके समूह का जो भी नाम हो वो आप लिखिएगा, लक्ष्मी ही नाम नहीं होगा, किसी का नाम बादल होगा, किसी का नाम गुलाब होगा, किसी का नाम जो है वो आ, कुछ भी हो सकता है, फ़िलहाल ए टू जेड जो भी आपके समूह का नाम है लिख लीजिए। तो हमारे समूह में सामुदायिक शौचालय की राशि पंचायत निधि से समूह के खाते में आ गई है और यह सभी को सूचित कर दिया है। बैठक में आप जब चर्चा करेंगी तब तो सभी को आपने बता दिया है, मतलब सूचित कर दिया है जितनी दीदियां हैं। और राशि तीन माह की सत्ताईस हज़ार रुपये आई है, जिसमें समूह सदस्य मीना जी शौचालय की केयर टेकर हैं। यानी जिस समूह को शौचालय दिया जाता है उसमें समूह की दीदियां आपस में चर्चा करके अपने में से किसी एक दीदी को केयर टेकर के पद पर नाम भेजती है, वो नियुक्त कर कर दी जाती है। तो उनका वेतन जो है आपको देना। केयर टेकर है मीना जी, तो उन्होंने अपना वेतन मांगा है, अतः उनका एक माह का वेतन छः हज़ार रुपये है, तो सत्ताईस हज़ार एडवांस आया है, यानी तीन हज़ार का आपको एडवांस पैसा दे दिया गया है।
तो हर माह का छः हज़ार रुपया वेतन केयर टेकर का है और वह तीन हज़ार रुपया शौचालय देख रेख के हर माह के हैं, तीन हज़ार रुपये हर माह देख रेख करने के शौचालय के हैं। अतः पदाधिकारियों से अनुरोध है कि मीना जी का वेतन खाते से निकाल कर दिया जाए व शौचालय के लिए साफ सफाई के साधन हेतु भी पैसा निकाला जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरह से आपको लिखना है और वो कहाँ पे लिखना है ये आपको, ये मैं आपको बता दूँ, ये आपको अपने कार्रवाई कार्रवाई रजिस्टर की मुख्य चर्चा में यहाँ पर आपको लिखना है इस जगह पे। तो यहाँ पे आपको ये लिख देना है और लिख देना है अन्य कोई चर्चा ना होने के कारण बैठक समाप्त कर दी गई। और यहाँ पे जितने भी नंबर एक दो तीन चार पाँच दिए हैं, समूह में जितनी दीदियाँ होंगी सभी अपने हस्ताक्षर यहाँ कर देंगी। और जैसे आप सब कुछ भरती हैं ठीक वैसे ही भर के सभी लोग नीचे जो भी हस्ताक्षर है वहाँ पे हस्ताक्षर कर देंगे, ये आपका मुख्य चर्चा प्रस्ताव हो जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है कि पैसा निकालने बैंक में जाना है, जैसे कि आप हमेशा से आई वगैरह का पैसा निकालते हैं ठीक वैसे ही आपको जो है वहाँ पे निकालना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस किस चीज़ के लिए कितना पैसा निकलेगा। सबसे पहले है कि इसमें नंबर एक सफाई कर्मी यानी केयर टेकर जो नियुक्त होगी दीदी, दिन में कम से कम दो बार सफाई करेगी तो उतना उसको सामान की आवश्यकता भी तो पड़ेगी, तो दिन में दो बार सफाई करेगी, उसका मानदेय जो मासिक राशि है प्रतिमाह छः हज़ार रुपये यहाँ पर उसको आपको हर महीने देने, चूँकि तीन हज़ार रुपये सॉरी तीन महीने का सत्ताईस हज़ार रुपये आया है तो आप हर महीने का छः छः हज़ार रुपया उसको निकाल निकाल कर हर महीने ही देंगी, इकट्ठा नहीं देंगी। और हर महीने आप इसी तरह से कार्रवाई रजिस्टर पर एक प्रस्ताव पास करेंगी सभी के समक्ष, जैसे भी लिखकर मैंने बता, बताया लिखा हुआ, और वैसे ही आप हर माह लिखेंगे और उनका वेतन निकालेंगे छः हज़ार रुपये। दूसरा है मरम्मत के लिए, यानी बिजली है, प्लम्बिंग है, नल है, टोटी है, ये सब टूट फूट जाते हैं, कहीं बल्ब ख़राब हो गया, कहीं वायर फूक गई, कहीं तार बदलना है या टोटी ख़राब हो गई या पाइप फट गया, तो इन सब चीज़ों में खर्च करने के लिए आपको पाँच सौ रुपये हर महीने निकालने हैं। फिर तीसरा है साफ़ सफाई की सामग्री, यानी झाड़ू, ब्रश, वाइपर, स्पंज, कपड़ा, पोछा, बाल्टी, मग आदि जो भी टूटता फूटता है, खर्च होता है, इसके लिए आपको बारह सौ रुपये निकालने हैं, लेकिन छः महीने में एक बार ही निकालने हैं, छः महीने में एक बार। बाकी वो आपके समूह के खाते पर पैसा पड़ा रहेगा, ये नहीं कि आप हर माह निकाल लीजिए, हर चीज़ लिखा पढ़ी में ही चलेगी, तो यहाँ पे आप समझ लीजिए। और इसके बाद आपको बता दें चौथा है निसंक्रामक सामग्री, साबुन है, washing powder, air freshener. Air freshener क्या होता है, वो शौचालय के अंदर एक खुशबू फैलाने के लिए रखा जाता है, लगाया जाता है। ग्लव्स, हार्पिक वगैरह धोने वगैरह के लिए, मास्क, दस्ताने, एप्रन, जो सब पहनकर पूरी किट वो साफ़ सफाई करेंगे, उसके लिए एक हज़ार रुपये प्रति माह यानी हर महीने एक हज़ार आप निकाल सकते हैं। पांचवा है यूटिलिटी चार्जेस, यानी कि पानी, बिजली, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, इसके लिए जो भी खर्च है तो एक हज़ार रुपये हर महीने इसके लिए आप निकाल सकते हैं। अन्य कोई खर्चा है तो आप उसके लिए तीन सौ रुपया आप हर महीने निकाल सकते हैं। तो कुल व्यय प्रति माह नौ हज़ार रुपये आपका शौचालय का होगा। तो यहाँ पर आप जान लीजिए कि जो भी आप सामान यहाँ पे ख़रीदेंगे उसकी दुकानदार से जीएसटी वाली रसीद ज़रूर ले लेंगे। रसीद ही आपको जब यहाँ आप रसीद लेके रखेंगे सुरक्षित और अगली जब आपको किस्त मिलेगी तो ये रसीद आपको वहाँ पे लगानी पड़ेगी, दिखानी पड़ेगी कि ये सामान हमने दुकान से ख़रीदा था। वो एक सबूत होगा कि आपने दुकान से इतने रुपए का सामान ख़रीदा था, तभी आपको अगला पैसा मिलेगा। और अच्छे से आप यहाँ पे करिए, ये नहीं कि पैसा जो आपका तीन हज़ार में से बच रहा है वो बाकी दीदियाँ मिल बांट के खा लेंगी, क्योंकि लिखा पढ़ी में तो चलेगा। जब आप रसीद दिखाएंगे कि इतना सामान ख़रीदा था तो फिर पूछेंगे बाकी पैसा कहाँ गया। और साथ ही ये भी है कि इतना सारा सामान हर महीने खर्च भी नहीं होगा। रो हर महीने तो ये ज़रूरी नहीं है कि तीन हज़ार रुपये का सामान जो है साफ़ सफाई में खर्च हो जाए, कुछ पैसे बचेंगे ही, तो जो पैसे बचेंगे वो समूह के खाते पर आपको सुरक्षित रखने होंगे और वही आपके समूह में बचत भी होगी, वो आपके आगे काम आएगी। और फिर अपने हिसाब से अच्छे से आप इसका पैसे का इस्तेमाल कीजिएगा। तो आपको यहाँ पे इतना सा पैसा मिलता है और केयर टेकर का वेतन तो आपको हर महीने छः हज़ार उसको निकाल के देना ही पड़ेगा, वो नियुक्त ही इसी काम के लिए है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम आपको बता दें कि सामुदायिक शौचालय के रख रखाव हेतु जो धन की व्यवस्था की गई है वो पच्चीस प्रतिशत धनराशि स्वच्छता सैनिटाइजिंग सैनिटाइजेशन के लिए आरक्षित है। और ये पूरा पढ़ लीजिएगा, बहुत लंबा चौड़ा। मेन पॉइंट हम आपको बता दें, सामुदायिक शौचालय के रख रखाव का यह कार्य व दायित्व स्वयं सहायता समूह के माध्यम से सुनिश्चित करने की पहली प्राथमिकता होगी। ग्राम पंचायतों में निकट निकटस्थ निकटस्थ यानी बहुत ही नज़दीक, बहुत ही पास में स्थित स्वयं सहायता समूह से वार्ता कर उन्हें यह जिम्मेदारी ग्राम पंचायत द्वारा लिखित रूप में सौंपी जाएगी और सफाई कर्मी को तैनात करने के लिए स्वयं स्वयं सहायता समूह की जो है उसी के अनुसार व्यवस्था की जाएगी कि उस स्वयं सहायता समूह को सफाई जो है करने के लिए कोई अपने में से सदस्य जो है तैनात करने के लिए नाम देना होगा। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि जो सामुदायिक शौचालय बना हुआ है उसके आसपास जो पास में ही कोई स्वयं सहायता समूह होगा, यानी कि स्वयं सहायता समूह ऐसा जो सामुदायिक शौचालय के मोहल्ले में रहता हो, उसके आसपास हो, उसी स्वयं सहायता समूह को सबसे पहले जिम्मेदारी दी जाएगी। यदि वो नहीं करती है तो फिर किसी दूसरे समूह को दिया जाएगा, अन्यथा जो सामुदायिक शौचालय के पास में हो वही समूह चुना जाएगा और उस समूह को ये अनुबंध कर दिया जाएगा ग्राम पंचायत की ओर से कि सामुदायिक शौचालय की देखभाल आप लोग को करनी है, और फिर वो दीदियाँ अपने में से एक दीदी को केयर टेकर के पद पर नियुक्त करवाएंगी। इसके बाद हम लोग आगे ही बात कर लेते हैं।
अब जो यहाँ पे आपको बता दें कि पैसा जो सत्ताईस हज़ार आया है वो किस तरह से आया है। देखिए, ग्राम पंचायत जो है पूरे वर्ष का व्यय अधिकतम दो किस्तों में देगी। पहला प्रारंभिक माह में तथा दूसरा किस्त छः माह के बाद, यानी एक साल में आपको दो बार सामुदायिक शौचालय का पैसा समूह के खाते में ग्राम पंचायत के द्वारा भेजा जाएगा। तो आपका पहला पैसा सत्ताईस हज़ार रुपये आ गया है जो एडवांस है और तीन महीनों का है। तो और यह पैसा जो है तीन महीनों का आया है और जबकि लिखा हुआ है कि दो किस्तों में आपका पैसा आएगा साल में, तो छः महीने का पैसा होना चाहिए था, लेकिन जो पंचायत निधि से तीन महीने का ही मिला है क्योंकि पंचायत निधि कम है और जितना पैसा था उन्होंने आपको पे किया है तो वो उनके हिसाब से है, बाकी आगे देखा जाएगा। फिलहाल तीन महीने का ही अभी यहाँ पर पैसा सत्ताईस हज़ार आया हुआ है। आप केयर टेकर को पूरा तीन महीने का इकट्ठा नहीं दे देंगे, हर महीने आपको छः हज़ार रुपये छः हज़ार रुपये निकाल के देने हैं और बाकी खर्च भी उसी हिसाब से निकालना है। तो छः माह के बाद हर छः माह पे पैसा सामुदायिक शौचालय का आपको दिया जाएगा समूह के खाते में और साल में दो बार आएगा ये पैसा। तो राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत गठित स्वयं सहायता समूह उपलब्ध नहीं है, अगर कहीं आपके गांव में कोई भी समूह नहीं बना है तो फिर ग्राम पंचायत सीधे अपने आप किसी सफाई कर्मी को वहां नियुक्त कर देगी और शौचालय का रखरखाव कार्रवाई सुनिश्चित करेगी। तो ग्राम पंचायत के द्वारा वहाँ देखभाल की जाएगी। महिला के लिए अगर आरक्षित शौचालय बना है सफाई व केयर टेकर महिला नियुक्त होएगी और अगर पुरुष के लिए आरक्षित शौचालय बना तो उसमें पुरुष कर्मी केयर टेकर के तौर पर तैनात किए जाएंगे। अब हम लोग देखते हैं कि स्वयं सहायता समूह एवं कर्मचारियों की भूमिकाएं, जिम्मेदारी क्या है। सबसे पहले स्वयं सहायता समूह की क्या जिम्मेदारी है शौचालय को लेकर। संचालन करना है, रखरखाव और सुविधाओं की देखभाल करना है। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर नियम का प्रयोग करना है। ये नहीं कि कोई बाद में आया है आगे लाइन में खड़ा हो गया शौचालय में जाके, अगर भीड़ है तो जो पहले आएगा वही पहले उसका यूज़ करेगा। सफाई सामग्री और उपकरण उपलब्ध कराना है उन्हें। शिकायत रजिस्टर को बनाए रखना है, अगर किसी को कोई शिकायत है उसका भी एक रजिस्टर बना के रखना है। शौचालय का भी एक रजिस्टर आपको बना के रखना है, उसकी भी लिखा पढ़ी देख रेख ये सब आपको करते रहना है। सफाई आपको दिन में दो बार करनी है। समूह ये देखेगा कि जो भी महिला को समूह की उन्होंने केयर टेकर बनाया वो सफाई कर रही हैं या नहीं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं सफाई कर्मी की भूमिका। जो केयर टेकर बनी है वो क्या जिम्मेदारी है। दिन प्रतिदिन की सफाई गतिविधियों को संचालित तथा सामुदायिक शौचालय को साफ रखना। स्वास्थ्य की सुरक्षा के लिए सफाई गतिविधियों के दौरान अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए ग्लव्स, मास्क, दस्ताने, एप्रन ये सब पहनकर जो है साफ सफाई करना, स्वास्थ्य की सुरक्षा करना अपने, और फिर सामुदायिक शौचालय में चोरी को रोकना और परिसर को व्यवस्थित रखना, ये आपके सफाई कर्मी की केयर टेकर की भूमिका जिम्मेदारी होगी। तो यहाँ पर मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी थी जो शुरू से एंड तक आपको अच्छे से बताई है। कोशिश की आपको कि पॉइंट समझ में आ जाए, फिर भी कुछ जानकारी रह गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोशिश करूँगी अगले वीडियो में बताने की। वीडियो पूरा देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी।